Hey everyone, welcome back. कैसे हैं आप सब? दोस्तों आज फिर मैं लेकर आई हूँ एक बहुत इंफॉर्मेटिव वीडियो जो बच्चों के लिए है और सभी ममाज को इस वीडियो से काफी रिलैक्सेशन मिलेगी। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि बच्चों का के हेल्दी खाना कैसा होना चाहिए, बच्चों का नाश्ता हम किस तरह का बनाएं जिससे आपका बच्चा पूरा दिन एनर्जेटिक रहे, उसे हमेशा पूरा दिन एनर्जी मिलती रहे, स्ट्रांग रहे, हेल्दी रहे, उसे वीकनेस बिल्कुल फील ना हो। तो चलिए फटाफट से देख लेते हैं बच्चों का हेल्दी नाश्ता। Let's get started.
Hey guys, बच्चों का सुबह का नाश्ता बहुत ही हेल्दी होना चाहिए, तो इसके लिए सभी पेरेंट्स को रिक्वेस्ट है कि वो इसके लिए बहुत कॉन्शियस रहें। तो दोस्तों सुबह के नाश्ते के अंदर आप दूध में केसर डाल के अपने बच्चे को दे सकते हैं, जिससे वो पूरा दिन फुर्तीला रहेगा, हेल्दी रहेगा। और इसके अलावा आंवला अपने बच्चों के सुबह के नाश्ते में शामिल कर सकते हैं। अगर वो आंवले का मुरब्बा खाता है तो एक दीजिए, अगर आप वो आंवले का मुरब्बा नहीं पसंद करता तो आंवले की कैंडी आती है जो चार से पाँच आप उसे दे सकते हैं, जिसमें भरपूर मात्रा में विटामिन सी होता है जो दिमाग को तेज करने में बहुत हेल्प करता है। इसके अलावा दोस्तों पनीर और बटर आप वो शामिल कर सकते हैं सुबह के नाश्ते के अंदर। एक चम्मच देसी घी का इस्तेमाल ज़रूर कीजिए। आप एक चम्मच देसी घी को पराठे के अंदर डाल के दे सकते हैं, पराठे के अंदर डालिए, बाहर डालिए, अच्छी तरह से लचपच जो है एक पराठा होता है वो बना के अपने बच्चों को दीजिए ताकि वो पूरा दिन हेल्दी रह सके। इसके अलावा दोस्तों बादाम को इसके अलावा दोस्तों बादाम शामिल ज़रूर कीजिए सुबह के नाश्ते के अंदर। आप अपने बच्चे को पाँच से आठ बादाम सुबह के नाश्ते में ज़रूर दीजिए। रात को भिगो के रखें, सुबह छील कर अपने बच्चों को बादाम खाने की आदत ज़रूर डालें, जो ब्रेन को, दिमाग को तेज करने में बहुत हेल्प करते हैं। और इसके अलावा च्यवनप्राश शामिल करें। अगर आपका बच्चा च्यवनप्राश लेता है तो च्यवनप्राश देने की कोशिश करें। एक चम्मच सुबह के दूध के अंदर डाल के उसे दीजिए, जो इम्यूनिटी को बढ़ाता है, उसको फुर्तीला रखने में हेल्प करता है। इसके अलावा दोस्तों अभी जैसे कि मौसम चेंज हो गया है, विंटर स्टार्ट हो गई हैं, तो तिल और गुड़ की जो एक गच्चक बनती है वो अपने बच्चों को ज़रूर दीजिए। वो ब्रेन को तेज करने में बहुत हेल्प करती है, वो आप सुबह के नाश्ते के अंदर उसे दे सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों पनीर और दही को आप सुबह के नाश्ते में शामिल कर सकते हैं। पनीर बच्चों को हेल्दी रखता है, काफ़ी टाइम तक पेट को भरा रखता है और उनको स्ट्रॉन्ग बनाने में काफ़ी हेल्प करता है। तो आप सुबह के नाश्ते के अंदर पनीर शामिल कर सकते हैं। दही के अंदर काफ़ी अच्छी मात्रा में प्रोटीन होता है, कैल्शियम होता है, तो दही को सुबह के नाश्ते में ज़रूर शामिल करें ताकि आपका बच्चा पूरा दिन हेल्दी रह सके, तंदुरुस्त रह सके।
सो एवरीवन, आई होप आपको ये वीडियो जरूर पसंद आया होगा और आपके लिए काफी इंफॉर्मेटिव रहा होगा। अगर आप ऐसे और भी इंफॉर्मेटिव वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लीज नीचे कमेंट करके मुझे जरूर बताइएगा कि अगला वीडियो आप कैसा देखना चाहते हैं। तो मिलती हूँ दोस्तों नए वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, love you all.